स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं अर्धवार्षिक परीक्षा samajik vigyan का पेपर क्लास नौवीं का। तो चलिए इसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया, फ्रांस की क्रांति का नारा क्या था? तो सभी को याद होगा फ्रांस की क्रांति का नारा जो था वो था स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजवाद का जनक कौन था? आपको अच्छे तरीके से बताना है, क्लास नाइन्थ के हिसाब से बताना है कि समाजवाद का जनक कौन था। सभी को आप पहले तो आप प्रिपेयर रहिए कि जो आंसर्स मैं बताने वाला हूँ उसने आप आपको याद किया है नहीं किया है, यानी कि आपने आपको वो ध्यान है या नहीं है। ठीक है, तो समाजवाद का जनक कौन था ये आपको बताना है और इसका आंसर क्या हो जाएगा हमको क्लास नाइन्थ के हिसाब से देना, क्योंकि इसके बहुत सारे आंसर्स हैं और आपको जब डिटेल में क्वेश्चंस मिलते हैं तो आपको उसको पढ़ना पड़ेगा, तभी जाके आप आंसर्स दे पाएंगे। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो समाजवाद का जो जनक था वो था आपका फेड्रिक एंजेल्स। ठीक है, फ्रेडरिक एंजेल्स और कार्ल मार्क्स। ठीक है ना, कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेल्स। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। प्लेटो भी आता है इसमें, मार्क्स तो आप पहला लिख सकते हैं समाजवाद के जनक में। यहाँ पे पूछा गया है कर्क रेखा एवं मकर रेखा का अक्षांशीय मान आपको लिखना है। जो अक्षांश मान होता है कर्क रेखा का और मकर रेखा का, जिसको हम डिग्री और समय के अनुसार लिखते हैं, वो आपको यहाँ पे बताना है कि कर्क रेखा और मकर रेखा का अक्षांश मान क्या होगा। तो देखिए कर्क रेखा जो है उत्तरी गोलार्ध में भूमध्य रेखा के समांतर जो है ग्लोब पर आप देख सकते हैं, और मकर रेखा जो है वो है काल्पनिक रेखा जिसको हमने बताया हुआ है। और यहाँ पर जो है इनका मान, कर्क रेखा और मकर रेखा का मान क्या होगा, तो हमें मान ही बताना है। तो कर्क रेखा का मान अगर बात करें, पहले हम कर्क रेखा की बात करते हैं, तो कर्क रेखा का मान क्या हो जाता है, ये हो जाता है आपका 23.5 डिग्री नॉर्थ, 23.5 डिग्री नॉर्थ। और मकर रेखा की बात करें तो मकर रेखा का हो जाता है 23.5 डिग्री साउथ। ठीक है, बस इसके बीच में लिख देना है। इसके बाद जो है कृषि से संबंधित, ठीक है, दो प्रमुख उद्योगों के नाम लिखने हैं। कृषि से संबंधित दो प्रमुख उद्योग, आप बहुत सारे उद्योग को जानते हैं जिनके आप नाम लिख सकते हैं। कृषि से संबंधित अगर दो उद्योग के नाम बताऊं तो खाद्य सं, संसाधन उद्योग होते हैं, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र उद्योग, डेयरी उत्पाद और आपका जो चमड़ा उद्योग है, ये सारे के सारे क्या हैं, कृषि से संबंधित हैं, तो आप इसको बता सकते हैं। अगला जो प्रश्न इसमें पूछा गया, भारत का संविधान कब लागू किया गया था, तो ये किया गया था 19 जो आपका जनवरी था 1950 में, 26 जनवरी 1950, सॉरी यहाँ पे आ जाएगा 26 जनवरी 1950। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा कहा जाता है? किस मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो वो मौलिक अधिकार कौन सा था, संविधान में जो उपचारों के अधिकार, उपचारों के अधिकार को जो है संविधान की आत्मा कहा जाता है, जो कि अनुच्छेद 32 में आपको मिलेगा, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो है उसको हृदय या आत्मा कहा था। ठीक है, कौन सा आपका संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बत्तीस अनुच्छेद में ये लिखित है, अनुच्छेद बत्तीस में, बत्तीस में इसका जिक्र है, ठीक है। और इसको बोलते हैं संवैधानिक उपचारों के अधिकार। अगला जो है, उत्पादन के कौन-कौन से कारक हैं, उत्पादन के कौन-कौन से कारक हैं ये आपको बताना है। जनरल सा क्वेश्चन है, तो इसमें आप क्या आंसर लिखेंगे? तो उत्पादन के कारक जो हैं इसमें क्या हो जाता है, उत्पादन में कौन-कौन से कारक है, तो हम सीधा-सीधा बता सकते हैं इसमें भूमि, श्रम, पूंजी, ठीक है, भूमि, श्रम और पूंजी, और उद्यमिता भी हम आप चाहें तो लिख सकते हैं, बाकी भूमि, श्रम, पूंजी बहुत ही है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछेगा लोग प्रवासन क्यों करते हैं। प्रवासन का मतलब क्या हो जाता है कि लोग जो है अपने गंतव्य को छोड़ करके दूसरी जगह क्यों चले जाते हैं, प्रवास क्यों करते हैं। तो लोग जो है गाँव से शहर की तरफ काम की तलाश में निकलते हैं ताकि वो लोग जो है अच्छा पैसा कमा सके, इसलिए प्रवासन करते हैं। या दूसरा जो हम अच्छी शिक्षा के लिए लोग जो है एक, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, इसलिए लोग प्रवासन करते हैं। हम कह सकते हैं तीसरा जो है सबसे महत्वपूर्ण कारक जो है, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए, जैसे बाढ़ आ जाए, सुनामी आ जाए, अकाल पड़ जाए, भूकंप आ जाए, तो उस वजह से भी लोग जो है अपने आप को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने के लिए प्रवासन करते हैं, यानी कि जाना पसंद करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपदा किसे कहते हैं। आपदा का मतलब जो है डेफिनेशन छोटा सा बताना है। आपदा क्या होता है? आपदा जो है एक अनपेक्षित घटना होती है जिसकी अपेक्षा आपने कभी की नहीं, कल्पना आपने की नहीं, सोचा नहीं है, और ये ऐसी ताकतों द्वारा घटित होती है जो मानव के नियंत्रण में नहीं होती है। समझ में आ गया? दोबारा बोलता हूँ, आपदा एक ऐसी अनपेक्षित घटना होती है जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते, वैसी ये घटना होती है जिन ये ऐसी ताकत होती है जिस पर मानवों का या मानव का नियंत्रण जो है नहीं होता है, और ये जो है थोड़े समय के लिए बिना चेतावनी के आती है, थोड़े समय के लिए आती है, ठीक है। बाकी उससे इफेक्ट जो उसका इफेक्ट रहता है वो लॉन्ग टाइम रह सकता है, लेकिन वो आपदा आएगी थोड़े समय के लिए। उसका इफेक्ट जो है आपको मतलब उसका जो भी आपको देखने को मिलेगा रिजल्ट वो लंबा हो सकता है, लेकिन आएगी आपदा थोड़े समय। जैसे सुनामी आएगी तो सुनामी अगर एक महीने रही तो पूरे मतलब एक ज़िले से आई तो दूसरे दूसरे ज़िले, तीसरे ज़िले, चौथे ज़िले, पाँचवें ज़िले, इस तरह से पूरा का पूरा नक्शा ही खत्म कर देगी। तो सुनामी जो है आएगी तो पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, इससे ज़्यादा नहीं आएगी। कोई एक राज्य खत्म कर सकती है, कोई एक जिला खत्म कर सकती है। भूकंप भी जो आएगा वो कुछ सेकंडों के लिए आता है, अगर ज़्यादा मिनटों के लिए आ गया तो समझ लो कि वहाँ पे तबाही मचनी है। जैसे भुज का आपने उदाहरण देखा, उन्नीस सौ निन्यानवे में भुज में भूकंप आया था, आज भी वहाँ पे बिल्डिंगें जो दरदरी पड़ी हुई हैं, बहुत सारे मतलब ऐसे होते हैं, और ये सब बहुत ही ताक्षणिक होती हैं, बहुत ही कम समय के लिए होती हैं। अगला जो प्रश्न है इसमें छोटा सा क्वेश्चन पूछा गया, उत्तराखंड की दो प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखिए। उत्तराखंड में तो बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, जिसमें भूकंप भी है जो आ जाता है, ठीक है। उसके अलावा भूस्खलन तो बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है, बाढ़ भी यहाँ पे आ जाता है, और उसके अलावा जो है यहाँ पर बादल फटना सबसे ज़्यादा देखा जाता है। तो ये सारे के सारे प्राकृतिक आपदा है जिस पे आपका नियंत्रण नहीं है और किसी का भी नियंत्रण नहीं है। अब आते हैं हम बड़े प्रश्नों की तरफ।
इसमें पूछा गया है लेनिन की तीन मांगे क्या थी? लेनिन की तीन मांगे क्या थी? अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है सत्रह सौ सत्तासी की क्रांति से पूर्व फ्रांस में कौन कौन से सामाजिक वर्ग थे, उल्लेख कीजिए। अगर आपको पता नहीं है तो आप इसको पढ़िए, मैंने चैप्टर करवाया हुआ आप लोगों को अच्छे तरीके से, तो इसका आप अध्ययन करिए। एनिमेटेड वीडियो देखिए जिसमें आपको सारे की सारी चीज़ें विस्तार से बताई गई हैं, दिखाया गया कि एक्चुअली ऐसा हुआ था। और उत्तराखंड में कौन कौन सी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं उनके नाम आपको बता देने हैं। निर्वाह कृषि एवं गहन कृषि में क्या अंतर होता है, ये दोनों प्रश्न मैं कई बार करवा चुका हूँ, इसको आप देख चुके होंगे। हम गणतंत्र दिवस क्यों और कब मनाते हैं ये आपको बताना है। मौलिक अधिकार किसे कहते हैं, भारत के संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार हैं उनके नाम लिखने हैं। हमारे छह मौलिक अधिकार हैं उनको बता देना है। पहले बहुत सारे थे उनको कम करके अब छह कर दिया गया है। आपके क्षेत्र में कौन कौन से गैर कृषि उत्पादन कार्य होते हैं उनकी एक सूची बनाइए, ये आपके ऊपर डिपेंड कर दिया है। और भूकंप क्या है, भूकंप आने के प्रमुख कारण क्या है ये आपको बताना है। फ्रांस की क्रांति के कारणों का वर्णन करना है, फ्रांस की क्रांति क्यों हुई थी। रूस के इतिहास में कौन सी घटना खूनी रविवार के नाम से जानी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमपी में आता है और ये वार्षिक परीक्षा यानी कि जो मेन एग्जाम है उसमें पूछा जाता है हमेशा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। भारत को कितने प्राकृतिक भागों में बांटा जा सकता है, किसी एक भाग का संक्षेप में आपको वर्णन कर देना है। जलवायु और मौसम क्या में क्या अंतर है, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है क्वेश्चन में, क्या अंतर है। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं वो आपको बताने हैं, बहुत ही सिंपल सा है और ये क्वेश्चन भी आपका आईएमपी में आता है जो कि आपके वार्षिक परीक्षाओं में पूछा जाता है। लोकतंत्र क्या है, इसकी प्रमुख विशेषता की है, ये भी आपका आईएमपी में आता है, वार्षिक परीक्षा में हमेशा पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। ये वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी करूंगा और ये सारे क्वेश्चंस आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। आपके द्वारा विद्यालय एवं समाज में पालन किए जाने वाले मौलिक कर्तव्यों की सूची बनाइए। शिक्षा का क्या महत्व है, इसके विकास के लिए सरकार ने क्या किया है, ये आप आपको इस पर टिप्पणी लिखनी है। बेरोजगारी से क्या आशय है और प्रच्छन्न और मौसमी बेरोजगारी में क्या अंतर है, ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रच्छन्न और देखिए बेरोजगारी से क्या आशय है और प्रच्छन्न और मौसमी, ये भी पूछा जाता है, तो इसको भी आईएमपी में शामिल करना है आपको। नेक्स्ट जो है प्राकृतिक और मानवीकृत आपदाओं में क्या अंतर है, ये भी आईएमपी में आता है। देखिए जो भी ये क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ बहुत तरीके से आपको ध्यान रखना है। और सड़क दुर्घटना से आप क्या समझते हैं, सड़क दुर्घटनाओं के जोखिम के तत्वों की पहचान कीजिए। कभी-कभी ये आईएमपी में शामिल किया जाता है, तो नॉट मोस्ट बट आईएमपी हो सकता है ये भी, ठीक है। और भारत के मानचित्र में जो आप बता सकते हैं अरावली पर्वतमाला, ठीक, टिहरी बांध जो आप जानते हैं, थार मरुस्थल और कार्बेट नेशनल पार्क जो कि पिछले अभी प्रश्न पत्र में मैंने आपको बताया था, और पुलकिट झील और उसके अलावा महानदी। तो इन सभी प्रश्नों को आप बेहतरीन तरीके से तैयार करें। समय आपके पास है अभी अवेलेबल और उसके हिसाब से आप जो इसको तैयार कर सकते हैं। इस तरह का प्रश्न पत्र आपको देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपने बेहतरीन सीखा होगा। Thank you very much, have a good day.